बिहार ने जेपी आंदोलन का दौर देखा है और बिहार अब देख रहा है वो दौर भी जब CAA, NRC और कहें तो एनपीआर के खिलाफ जो है वो आंदोलन चल रहे हैं। लगातार आंदोलन हो रहा है, तमाम पार्टियां आंदोलन में हैं विपक्ष की, लेकिन जनता की कमान है इस आंदोलन को जनता उतर चुकी है या फिर उतर रही है लगातार। और हमारे साथ हैं शिवानंद तिवारी जो आरजेडी के वरिष्ठ नेता हैं, समाजवादी नेता के तौर पर पहचान रखते हैं। लेकिन ख़ास बात ये कि आज जो आंदोलन चल रहा है, जिसको कहा जा रहा है कि देश बचाने, संविधान बचाने का, उस आंदोलन में भी हर जगह साथ रहते हैं, हर जगह बैठते हैं, अपना विरोध व्यक्त करते हैं। हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये पूरा कानून जो आया है, ये इस कानून की मंशा क्या है और इसके पीछे की राजनीति क्या है। बहुत बहुत स्वागत है आपका स्वराज एक्सप्रेस पे शिवानंद जी। ये पूरी जो राजनीति चल रही है, उस राजनीति का ही एक हिस्सा है ये कानून, आपको ऐसा लगता है? और इस कानून के जरिए जो है क्या इरादा था कि सरकार ने अभी के समय में ही ये कानून लाया?
देखिए ना, आप देखे होंगे कि 2014 का जो इलेक्शन कैंपेन जो है नरेंद्र मोदी ने किया, वो उसमें क्या कहा था उन्होंने?
जी।
नौजवानों को सपना दिखाया था, सबको हम रोजगार देंगे। किसानों को सपना दिखाया था कि आपके उपज का जो लागत है उससे डेढ़ गुना हम ये देंगे, देश को बदल देंगे, सबको साथ लेके काम करेंगे। वो सारा का सारा गायब हो गया। और लगातार जब से इनकी सरकार बनी है, कभी लव जिहाद, कभी घर वापसी, कभी गौ रक्षा, कॉम्युनल पोलराइजेशन कैसे हो, इसी की कोशिश हो रही है। नोटबंदी किया, उसका जो उससे समझिए कि इकोनॉमी जो है धराशायी हो गई, आज तक पटरी पर नहीं आई। मैंने रोजगार देने की बात छोड़ दीजिए, जो लोग मंदी का ऐसा दौर है कि जो कल कारखाने सब बंद हो रहे हैं, जिनके पास काम था वो भी बेरोजगार हो रहे हैं।
तो आपका ये कहना है कि एक बार फिर से वही कोशिश हो रही है कि मूल मुद्दे गायब हो जाएं और देश जो है फंस जाए।
देश और वही देखिए ना, पिछले बार से ज़्यादा इनको बहुमत आया और इस आधार पर जो है लोगों ने वोट किया कि देश को बचाना है, इसलिए बेरोजगारी वगैरह को अभी किनारे रखा जाए, देश को बचाया जाए, ये रहेगा तभी देश बचेगा।
जी जी। हम्म हम्म हम्म
और 2014 के मुकाबले माने वादा कोई पूरा नहीं हुआ, लेकिन उससे ज़्यादा जो है मैसिव मैंडेट इनको मिला, इनकी लोकसभा में संख्या जो है अकेले मेजोरिटी हो गई।
बिल्कुल।
तो ये स्थिति है, ये कुछ कर नहीं पा रहे हैं, देश को संभाल नहीं पा रहे हैं, तो इसी लाइन पर देश को बांट करके।
तो इस कानून को लाने के पीछे का क्या निहितार्थ है, राजनीति क्या है?
देखें, इनकी राजनीति तो वही है, आरएसएस वाली जो पुरानी राजनीति है।
तो ये थे शिवानंद तिवारी। इनका साफ तौर पर मानना है कि ये कानून जो आया है साधारण नहीं है और ये कानून एक बार फिर से जैसे रोलेट एक्ट की याद दिलाता है और रोलेट एक्ट के खिलाफ जिस तरीके से जनता खड़ी हो गई थी, भारत की जनता, और उसने स्वतंत्रता संग्राम का ऐलान किया था, उस तरह ये कानून है जिसे काला कानून वो बता रहे हैं और उनका साफ तौर पर कहना है कि इसकी लड़ाई चलनी चाहिए, जारी रहनी चाहिए और हर हाल में ये कानून वापस होना चाहिए। इसलिए कि ये कानून वापस नहीं होगा तो ये देश, ये हिंदुस्तान, ये भारत वैसा नहीं रहेगा जैसा ये भारत कहा जाता था। कैमरा पर्सन सप्तऋषि के साथ पटना से स्वराज एक्सप्रेस के लिए नवेंदु।